हेलो दोस्तों, welcome to Greatscholarsacademy। मैं हूं Sunny Jain, वेलकम करता हूं आपका चैप्टर नंबर 5 में, जिसका नाम है प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा। देखो, प्रेजेंटेशन का मतलब सिंपल है। अभी तक मैंने डाटा को इकट्ठा करने के बारे में समझा था, अब मैं डाटा को कहीं ना कहीं लोगों को समझाने के बारे में, प्रेजेंट करने के बारे में सोच रहा हूँ, तो यही है मेरा प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा। तो बेसिकली मैं यहाँ पर दो सबसे आसान सिस्टम सीखता हूँ। सबसे पहले सीखता हूँ टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन और ये दूसरा है आपका टेबुलर। तो टेक्सचुअल का मतलब कहीं ना कहीं आपका होता है जब मैं डाटा को टेक्स्ट से प्रेजेंट करने की कोशिश करता हूँ, यानी कि जब मैं बड़े-बड़े ऐसे बड़े-बड़े पैराग्राफ लिखने की कोशिश करता हूँ, तब वो आपका बन जाता है टेक्सचुअल। और कहीं ना कहीं जब मैं टेबुलर की बात करता हूँ तो टेबल का मतलब जहाँ पर रोज़ और कॉलम एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती है, यानी मैं रोज़ और कॉलम की मदद से जब मैं डाटा को शो करने की कोशिश करता हूँ तब वो आपका बन जाता है टेबुलर प्रेजेंटेशन। ओके, तो हम कहीं ना कहीं सबसे पहले पढ़ते हैं टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन के बारे में। Textual presentation, in textual presentation data are a part of text of study और a part of a description of subject matter of study. मैं इसको आपको बहुत ही आसानी से समझा देता हूँ, एक आसान सा मेथड समझा देता हूँ। देखो, आप एक क्रिकेट मैच देख रहे हो, आप एक क्रिकेट मैच देख रहे हो, उसमें आपने कमेंट्री देखी है, वो बॉल टू बॉल बोलता रहता है, बोलता रहता है। अगर मैं उस डाटा को डिस्क्राइब करना चाहूँ तो अगर मैं उसके लिए टेक्स्ट लिखना शुरू करूँ, भाई 15 ओवर फर्स्ट बॉल पर ये हुआ, 15 ओवर सेकंड बॉल पर ये हुआ, 15 ओवर थर्ड बॉल पर ये हुआ, ऐसे लंबा लंबे लाइंस लिखता जाऊँ, लिखता जाऊँ, लिखता जाऊँ, ये क्या है? ये है टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन। मेरी बात क्लियर या कोई डाउट? अब ध्यान से समझो, मैंने ऐसे पूरे लंबा लंबा पैराग्राफ लिख दिया, लिखता चला गया, लिखता चला गया। अब इस पैराग्राफ में से मैंने आपसे पूछा, भाई आप मुझे ये बताओ विराट कोहली कौन सी बॉल पर आउट हुआ था, कौन से ओवर में आउट हुआ था। अब आपको क्या करना पड़ेगा? अब आपको पूरी डाटा को line to line, line to line study करना पड़ेगा, लाइन टू लाइन स्टडी करना पड़ेगा, तब जाकर आपको समझ में आएगा किस बॉल पर क्या हुआ था और कौन सी बॉल पर विराट कोहली आउट हुआ था। तो लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है कि जब आप डाटा को एक लंबे लंबे पैराग्राफ में ऐसे डिफाइन कर देते हो तो आपको पूरा का पूरा डाटा गो थ्रू करना पड़ता है जब किसी चीज़ को समझना हो तो। जैसे आपकी नॉवेल्स होती है, मैं नॉवेल्स को बीच में से शुरू नहीं कर सकता, मैं नॉवल को आखिरी में से शुरू नहीं कर सकता, मुझे वो कहीं ना कहीं पूरी पढ़नी पड़ेगी अगर मुझे उसकी स्टोरी समझनी है तो। That is textual presentation of data. Clear? इसके बाद This is most common form of data presentation. कहीं ना कहीं ये मोस्ट कॉमन है, मोस्ट पुराना तरीका है आपके डाटा को रिप्रेजेंट करने का। इसके लिए कोई स्पेशल नॉलेज आपको नहीं चाहिए होती when quantity of data is not very large. लेकिन जहाँ पर बहुत ज़्यादा डाटा हो, मैंने कहा कि सपोज करो एक या दो ओवर का मैच तो मैं बॉल बाय बॉल डिफाइन कर सकता हूँ, लेकिन 50 ओवर का मैच मैं आपको कहूँ डिस्क्राइब कर कर दो तो 100-200 पेज भर जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो बेसिकली जहाँ पर लार्ज डाटा होता है वहाँ पर मैं इस तरीके के मेथड को यूज़ नहीं कर पाता। इसके बाद आपके पास आ जाता है सुटेबिलिटी। मैं कहाँ पर इस तरह के मेथड को यूज़ करूँ, तो सबसे पहले आपका जो सुटेबिलिटी है वो है textual presentation of data is most suitable when quantum of data is not very large. Quantum कोई बड़ा सा वर्ड नहीं है, सिर्फ क्वांटिटी लिख रहा है। ओके, तो जहाँ पर डाटा की बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं होती, छोटी मोटी चीज़ होती है, जहाँ पर आपका जो है 15-20 पेज के ऊपर ऐसे ख़त्म हो जाए, वो है आपका टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन के लायक। Small volume of data presented as a part of subject matter of study become useful, supportive, evident to the text. तो कहीं ना कहीं डाटा छोटा होना चाहिए, छोटा होगा तो मैं उसके ऊपर लिख कर देता हूँ, उसे एक्सप्लेन करता हूँ, उस सिचुएशन को समझाता हूँ। कहीं ना कहीं आपका स्मॉल वॉल्यूम ऑफ डाटा को रिप्रेजेंट करने का सबसे बेस्ट और सबसे बढ़िया तरीका है। देखो क्या लिखता है, Thus, rather saying price of gold is skyrocketing, a statement like price of gold has been rising by 50% due to financial area, which is much more than meaningful and precise. तो कहीं ना कहीं आपका ने कहा कि भाई प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ गया, ऐसा लिखने की जगह अगर मैं उसको डिटेल में डिस्क्राइब करके लिखता तब वो आपका ज़्यादा इंफॉर्मेशन यूजफुल होता, लेकिन छोटी इंफॉर्मेशन ही आपकी कारगर है इस तरीके के मेथड से। ओके, इसके बाद आपके बात, बात करूं तो कहीं ना कहीं ड्रॉबैक्स आ जाते हैं। देखो फ़ायदे तो आपको ऊपर पता लगे कि शॉर्ट में बताने वाली चीज़ों को बहुत अच्छे से बताता है, इजी है, सिंपल है, लोगों को आसानी से समझ में आता है, कोई स्पेशल नॉलेज नहीं चाहिए, ये सब मेरिट्स हैं। डीमेरिट एक ही है और वो मैंने आपको नोवेल के एग्जाम्पल से समझाया। अगर आपको पूरी स्टोरी को समझना है तो कहीं ना कहीं सारे के सारे डाटा को स्टडी करना पड़ेगा, एक भी लाइन छूटी तो समझ लो कहीं ना कहीं कंटेंट मिसिंग हो जाएगा। तो a serious drawback of textual presentation is one has to go through the entire text before quantitative facts about the phenomena become evident. तो कहीं ना कहीं आपको कोई फैक्ट, कुछ चीज़ समझने के लिए पहले पूरा डाटा स्टडी करना पड़ेगा, पूरा डाटा स्टडी करने के बाद ही आप कोई फैक्ट उसमें से निकाल पाओगे। तो कहीं ना कहीं ये टाइम कंज्यूमिंग भी है, कहीं ना कहीं ये कॉस्टली भी पड़ेगा। क्यों पड़ेगा? क्योंकि इसको बनाने में, लिखने में बहुत ज़्यादा खर्चा आने वाला है। उसके बाद ए पिक्चर और set of bar showing increase in the price Is specified certain quite information even with a casual glance. अब इसको आप ऐसे समझ सकते हो भाई, गोल्ड प्राइस के अंदर मैंने वो गोल्ड प्राइस को कहीं ना कहीं आपके एक ग्राफ से बनाने की कोशिश करी, देखो इस तरीके से। अब आपको पूरा का पूरा डिटेल थ्योरी लेने की ज़रूरत नहीं है, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। अब आपको अल्टीमेट ये पता लग रहा है फिलहाल जो गोल्ड का प्राइस है वो इंक्रीज होने के फेज पर है। ग्राफ ने तो आपको इसको छोटा सा करके बता दिया, लेकिन अगर इसी की मैं डिस्क्रिप्शन देता तो क्या लिखता, पहले जी आपका गोल्ड प्राइस ऊपर जा रहा था, पीक पर पहुँचने के बाद वो गोल्ड प्राइस गिर रहा है, उसके बाद वो कहीं ना कहीं लोवेस्ट पॉइंट पे पहुँचने के बाद इसके बाद वो फिर से बढ़ना, ऐसी लंबी लंबी स्टोरी सुनानी पड़ेगी और कहीं ना कहीं बंदा बोर हो जाएगा। क्लियर मेरी बात? तो यहाँ पर कहीं ना कहीं कंपैरिजन करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, लेकिन बाकी सब चीज़ों में मैं कंपैरिजन ईजिली कर सकता हूँ। दूसरा आपका जो, आ, प्रेजेंटेशन आ जाता है दैट इज टेबुलर प्रेजेंटेशन। यहाँ पर मैं रोज और कॉलम्स की मदद से हर बार भूल जाता हूँ रोज क्या है कॉलम्स क्या है। तो देखो यहाँ पर लिखा है वर्टिकल डायसेक्शंस को हम यहाँ पर कॉलम कहते हैं। तो यहाँ जो भी आप इस तरीके से कॉलम बनाते हो वो कॉलम्स हैं, और जो ये आपकी हॉरिजॉन्टल वाली डायसेक्शन है ये क्या है आपकी, ये है आपकी रोज। ओके मेरी बात। तो कहीं ना कहीं लिखता है a statistical table is the systematic organisation of data in column and rows. जब मैं अपने डाटा को रोज और कॉलम्स में डिफाइन कर देता हूं तब वो आपका बन जाता है टेबल। ओके, तो मैं आपको एक टेबल बनाने की कोशिश करता हूं ताकि आपको ये समझ में आए और इजीली क्रिएट भी हो। देखो मैं इस तरीके से लिख रहा हूं ताकि आपको आगे वाले टॉपिक भी सारे के सारे समझ आए। यह है आपके पास class 12th, ये है आपके पास class इलेवेंथ। अब मैं लिखता हूँ कि हमारे स्कूल के अंदर कॉमर्स में कितने बच्चे हैं, उसके बाद मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि भाई नॉन मेडिकल में कितने बच्चे हैं, और यहाँ पर मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे पास मेडिकल में कितने बच्चे हैं। ओके, और यहाँ पर मैंने लिख दिया भाई हमारे पास जो है फिफ्टी, फोर्टी, सिक्सटी, ट्वेंटी, इसके बाद थर्टी, टेन। ओके, अब मुझे क्लियर क्लियर देखो साफ साफ दिखाई दे रहा है कि कहीं ना कहीं class 12th में कॉमर्स के 50 बच्चे हैं, नॉन मेडिकल के 60 बच्चे हैं और मेडिकल के 20। और अगर मैं class इलेवेंथ की बात करूं तो कहीं ना कहीं 40, 30 और 10। यही बात हम समझ रहे हैं। अब देखो तो टेबुलर प्रेजेंटेशन का मतलब क्या है, जब मैं अपने डाटा को रोज और कॉलम्स में डिफाइन कर देता हूं तब वो आपका बन जाता है टेबुलर प्रेजेंटेशन। जो भी आपका वर्टिकल है उसे हम कॉलम कहते हैं, तो ये जो आपके नीचे कॉलम है और ये कहीं ना कहीं आपकी रोज है। ओके मेरी बात। अब आ जाते हैं हम यहाँ पर ये कंपोनेंट्स ऑफ टेबल, कहीं ना कहीं इस चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और कंपोनेंट्स के अंदर सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, टेबल नंबर। देखो सबसे पहले जैसे मैं ये टेबल बना रहा हूँ, हम्म, तो मैं सबसे पहले इसके ऊपर इसका टेबल नंबर लिखूंगा, टेबल नंबर 11। ओके, तो कहीं ना कहीं ये आपकी 11वें नंबर की टेबल है, तो मतलब आपको कोई डाउट नहीं रहेगा कि इससे पहले कितनी टेबल्स आ चुकी है, तो आपको क्लियर कट पता रहेगा कि इससे पहले आपने 10 टेबल्स बना चुकी है। इसके बाद दूसरा आपके पास आ जाता है टाइटल। आप इससे क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हो, इस टेबल से क्या बताने की कोशिश कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं मैं इसको ऐसे लिखता हूँ कि कहीं ना कहीं आप इस टेबल नंबर के बाद मैं लिख रहा हूँ हेड, आपके title, composition of students in various streams. अलग-अलग स्ट्रीम्स में हमारे स्कूल में कितने बच्चे हैं ये मैं यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ। क्लियर? तो मैं अभी इस कॉलम को क्लियर कर देता हूँ ताकि थोड़ी हमें स्पेस मिल जाए। ओके, हम्म, तो ये हो गया आपकी फर्स्ट चीज़, that is table number. दूसरा आपके पास हो गया टाइटल। टाइटल कहीं ना कहीं आपको ये बताता है कि आपको क्या चीज़ करनी है या आप उस टेबल से क्या चीज़ शो करने की कोशिश कर रहे हो। तो first of all table number, uh, table must be number. दूसरा a title must, uh, table must have title. Title must be written in bold letters. Title कहीं ना कहीं बोल्ड लेटर्स में होना चाहिए, क्लियर कट होना चाहिए। It should attract attention of the readers, ये कहीं ना कहीं रीडर्स की अटेंशन को ग्रैब करे। The title must be simple, clear और शॉर्ट। टाइटल कहीं ना कहीं छोटा होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए और शॉर्ट होना चाहिए ताकि आपको समझ में आए, फटाफट आप उसे पढ़ पाओ। एक गुड टाइटल वो है जो कहीं ना कहीं आपकी प्रॉब्लम को समझेगा, आपके टाइम period को बताएगा, उसके बाद प्लेस ऑफ स्टडी कहाँ पर आपने स्टडी करी, नेचर कैसा है क्लासिफिकेशन का, ऐसी सारी प्रॉब्लम्स को दूर करेगा। इसके बाद हेड नोट। हमने कहा था कि टाइटल छोटा होना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ बातें मैं टाइटल में बताने से चूक जाता हूँ, मेरी वो कुछ बातें एक्सप्लेन करने में रह जाती है। तो मैं इसी के नीचे हेड नोट डाल के कुछ और एक्सप्लेन करना चाहूँ तो लिख सकता हूँ। जैसे मैंने लिखा ना composition of various, uh, students in various stream. अब मैं यहाँ पर लिख दूंगा कि भाई कौन-कौन सी स्ट्रीम में हमने करना है, in commerce, medical and non medical. तो आपको आइडिया रहेगा कि आप सिर्फ 3 बेसिस के ऊपर स्ट्रीम बनाने की कोशिश कर रहे हो। क्लियर? तो लिखता है if the title of table does not give complete information it is supplemented with the head note. Clear मेरी बात? इसके बाद कहीं ना कहीं स्टब्स आ जाता है। देखो रोज के टाइटल को स्टब्स कहते हैं और कॉलम के टाइटल को कैप्शन कहते हैं। तो यानी ये रोज का टाइटल बोले तो ये इस रो में क्या दिखाया जा रहा है, मैंने कहा कॉमर्स के बच्चे, तो ये कॉमर्स के बच्चे आपके क्या हो गए, स्टब्स।
मैंने पूछा भाई इस कॉलम में क्या दिखा रहे हो, ये कॉलम में क्या दिखाने की कोशिश कर रहे हो? मैं कह रहा हूँ भैया class 12th के बच्चे, तो कहीं ना कहीं ये है आपका कैप्शन। लॉजिक समझ में आ गया? क्या मैंने क्या कहा कि कहीं ना कहीं जब मैं class 12th की बातें कर रहा हूँ और वो कॉलम की बातें कर रहा हूँ तो कॉलम की हेडिंग को कैप्शन कहते हैं। सी से कैप्शन, कहीं ना कहीं सी से कॉलम, तो कॉलम की हेडिंग कैप्शन और रोज की हेडिंग स्टब्स। ओके, इसके बाद बॉडी और फील्ड का मतलब जहां पर मेरा डाटा रिकॉर्ड होता है, तो body of a table means sum total of item in the tables. The body is the important part of the table, it indicates the value in the various item. तो ये जो आपको वैल्यूज दिखाई दे रही है, ये आपको 50, 40, 60, 30, ये सब क्या है? ये बॉडी और फील्ड है जहाँ पर मैंने डाटा को रिकॉर्ड किया है। ओके, इसके बाद फुटनोट, फुटनोट देखो कहीं ना कहीं फुट और नोट, तो कहीं ना कहीं पैर में मुझे नोट लिखना है, तो अब मैं वहाँ पर नीचे पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ और पैर पे नोट लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अब ये आपका आ जाएगा फुटनोट, फुटनोट, ठीक है। फुटनोट के अंदर हम कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन देना चाहें तो दे सकते हैं, जैसे कि भाई ये डाटा जो है वो थाउजेंड्स में है, ये डाटा जो है वो लैक्स में है, तो इस तरीके से मैं आपको यहाँ पर फुटनोट्स दे सकता हूँ। तो footnotes are given for the clarification of the reader, they are generally given with the information table need to be supplemented. उसके बाद हम आखिरी में लिखते हैं सोर्स, भाई ये जो टेबल का डाटा है ये कहाँ से लिया? मैंने कहा जी मैंने टाइम्स ऑफ इंडिया से लिया, तो ये है आपका सोर्स। ओके, तो ये है आपके फॉर्मेट का टेबल, कहीं ना कहीं आप इसे इजीली समझ सकते हो और आप उसको आराम से कर सकते हो। तो देखो कहीं ना कहीं हमने सबसे पहले टेबल लिखा, फिर टाइटल लिखा, फिर कहीं ना कहीं हेड नोट लिखने की कोशिश कर रहे हैं। कॉलम के, अ, जो आपका टाइटल है उसे हम क्या कहते हैं, कैप्शन, और कहीं ना कहीं जो रोज़ का टाइटल होता है उसे हम कहते हैं स्टब्स। उसके बाद ये रहा आपका फुट नोट और ये रहा आपका सोर्स। इसके बाद आपके पास आ जाता है ये guidelines. Guidelines for constructing a table और अ फीचर ऑफ गुड टेबल। एक अच्छी टेबल कैसी होनी चाहिए? तो सबसे पहले टाइटल होना चाहिए आपकी ऑब्जेक्टिव के साथ। जो टेबल आप सोचकर बना रहे हो वही टेबल आपके ऑब्जेक्टिव के साथ, स्टडी के साथ मैच होनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं कह रहा है कि टाइटल जो है वो कंपेटेबल होना चाहिए आपकी स्टडी के साथ। इसके बाद कंपैरिजन का मतलब कहीं ना कहीं मैं ईच सेल को कंपेयर कर सकूं दूसरे सेल के साथ। अरे भाई क्लास इलेवेंथ के अंदर हमारे पास कितने बच्चे थे जी 40, class 12th में हमारे पास कितने बच्चे हैं जी 50। तो कहीं ना कहीं मुझे पता लग रहा है class, अ, class 12th की स्ट्रेंथ ज़्यादा है और क्लास इलेवेंथ की स्ट्रेंथ कम है। क्लियर है मेरी बात? तो ये है आपका इंपॉर्टेंट चीज़। तो कमी कहीं ना कहीं मैं चीज़ों को कंपेयर कर पाऊँ, यही मेरा सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है।
उसके बाद special emphasis, some items in the table may need special emphasis, such item should be place in head rows और top of the head column. तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो मुझे फोकस करनी होती है, तो मुझे कहीं ना कहीं उसे हेड रोज में या मेन रोज में रखना चाहिए। आइडियल साइज होना चाहिए, ना तो बहुत चौड़ी हो ना तो बहुत लंबी हो, आइडियल साइज हो। तो there must be ideal size to determine the ideal size. और रफ ड्राफ्ट और स्केच में भी ड्रॉन। तो भैया टेबल को फाइनल बनाने से पहले एक बार रफ मर बना कर देख लो, ताकि आपका आइडिया हो जाए कि गड़बड़ ना कर पाओ। स्टब्स, स्टब्स हमेशा वेरी स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। If rows are very long तो स्टब्स को मुझे कहीं ना कहीं पहले भी लिखना चाहिए और बाद में भी। अगर ये आपके पास पूरे के पूरे सपोज करो, अ, 1 से लेके 10 तक का डाटा होता है, साइंस में कितने बच्चे, इंग्लिश में कितने बच्चे, इस तरीके से बनाता, तो यहाँ पर भी इस साइड भी स्टब लिखता और कहीं ना कहीं इस साइड भी मैं स्टब लिखता, कॉमर्स ऐसे। क्यों? क्योंकि जब डाटा लंबा होता चला जाएगा तो आपको पता नहीं लगेगा कि आप कौन से वाली रो को स्टडी कर रहे हो। तो इसलिए मेरी कोशिश रहती है कि भैया स्टार्टिंग में भी लिखो, आखिरी में भी लिख दो, जब आपका डाटा बहुत ज़्यादा चौड़ा हो, वाइड हो, बहुत सारे आपने रोज बना रखे हो। क्लियर? उसके बाद use of zero, zero must be use to indicate only the quantity variable, it should not be indicate the non availability of the data. Zero आपको तब यूज करनी है जब आपके पास आंसर जीरो आए। मैंने पूछा मेडिकल में class 11th में कितने बच्चे हैं, कितने एडमिशन हुए, मैंने कहा सर एक भी एडमिशन नहीं हुआ, इसका मतलब मुझे यहाँ पर जीरो लिखना है। ओके, तो जीरो का मतलब ये है कि वहाँ पर कोई भी बच्चा नहीं है। ठीक है, अगर मुझे यहाँ पर डाटा नहीं मिला होता या मेडिकल के बारे में मुझे जानकारी नहीं होती या मैं मेडिकल के बच्चों को अभी स्टडी नहीं कर पाया, तो मैं ज़ीरो लिखने की जगह मैं यहाँ पर हाइफन लगाता। हाइफन का मतलब है नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ डाटा। यही बात वो यहाँ पर कहने की कोशिश कर रहा है। If data is not available तो ज़ीरो मत लिखो। ज़ीरो का मतलब तो आपने डाटा इकट्ठा कर लिया लेकिन वहाँ पर कोई बंदा नहीं मिला, आपको क्या लगाना है वहाँ पर? हाइफन साइन लगाना है। क्लियर मेरी बात? इसके बाद हेडिंग्स प्रॉपर होनी चाहिए, कहीं ना कहीं सिंगुलर फॉर्म में लिखी होनी चाहिए। एब्रीवेशन शॉर्ट फॉर्म्स अगर आप यूज़ कर रहे हो तो नीचे बताओ, अदरवाइज कोशिश ये रखनी चाहिए कि शॉर्ट फॉर्म्स को कहीं ना कहीं अवॉइड करो। Short form of the word should be government, MP should not be used. Also sign as a ditto should not be used. तो कहीं ना कहीं जैसे क्या होता है डाटा सेम होता है 50 और 50, तो मैं लिखने की जगह वहाँ पर सिर्फ दो ऐसे इन्वर्टेड कॉमास या कॉमास लगा देता हूँ कि भाई ऊपर वाला डाटा ही नीचे सेम है, ऐसा मुझे टेबल में नहीं करना चाहिए। उसके बाद अगर आपने कोई यूनिट्स वगैरह एज्यूम कर रखी है तो उसे क्लियर कट मेंशन करो, जैसे 50,000 है, 60,000 है, बार बार 1000 लिखना पड़ रहा है, तो मैंने कहीं ना कहीं क्या किया, आखिरी वाली तीन वैल्यू को कॉमन कर दिया, लिख दिया कि these value are in थाउजेंड्स। ओके, तो कहीं ना कहीं यूनिट्स में भी noted in the form of triple zero hectare और ट्रिपल ज़ीरो टन्स। उसके बाद टोटल की बात करें, in the grid the total of items must be given at the end of each row. तो कहीं ना कहीं आपको ये टाइटल्स के नीचे जो है वो टोटल देना चाहिए कि आपको पता रहे कि आपका डाटा जो है वो ठीक है या नहीं। तो ऐसे ही वो यहाँ पर लिखने की कोशिश कर रहा है कि कहीं कहीं ना कहीं भाई आपको ये जो class 12th है इसके अंदर कितने बच्चे आपके पास वर्कआउट हैं, तो ये आपके पास आ गया 130। ओके, उसके बाद मैं बात करूँ परसेंटेज और रेशियो, तो आप कहीं ना कहीं यहाँ पर परसेंटेजेस रेशियोज कैलकुलेट कर सकते हो, चीज़ों के ऊपर स्टडी या रिसर्च कर सकते हो। तो percentage should be provided if possible. Extent of approximation, आपका डाटा कितना अप्रोक्सीमेट आ रहा है, कितनी उसके अंदर एक्यूरेट आंसर आने की संभावना है, कितनी गड़बड़ होने की संभावना है, ये सारी चीज़ें भी आपको मेंशन करनी चाहिए। इसके बाद सोर्स ऑफ डाटा, ये डाटा आपने लिया कहाँ से ये बताना है। साइज ऑफ कॉलम ना तो बहुत ज़्यादा चौड़ा होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा ऐसे, अ, से लंबा होना चाहिए, ऊंचा, तो उसकी लेंथ और विड्थ जो है वो कहीं ना कहीं अच्छी होनी चाहिए, यूनिफॉर्म होनी चाहिए, सिमेट्रिकल होनी चाहिए, वो बिल्कुल भी भद्दा नहीं लगना चाहिए। उसके बाद रूलिंग ऑफ कॉलम्स, कॉलम्स में भी divided into different section according to the similarities of the data. तो कहीं ना कहीं सोच समझ कर कॉलम बनाने चाहिए, ज़रूरत से ज़्यादा नहीं, ज़रूरत से कम नहीं। सिंपल है, economic है और अट्रैक्टिव है। कहीं ना कहीं ये आपका जो आपकी टेबल है वो सिंपल होनी चाहिए, वो अट्रैक्टिव होनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं आपकी इकोनॉमिकल सस्ती पड़नी चाहिए। इसके बाद मैं बात करूं काइंड्स ऑफ टेबल, तो कितने तरीके की टेबल एक बंदे के पास होती है। तो हमारे पास तीन तरीके के टॉपिक्स हैं। अकॉर्डिंग टू पर्पस, आपने किस उद्देश्य से वो टेबल बनाई है, that is according to purpose. तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, ओके। उसके बाद दूसरा है ओरिजिनलिटी, कि भाई ओरिजिनल टेबल कौन सी है, ड्राइव टेबल कौन सी है, और on the basis of construction, simple way बनाई है या कॉम्प्लेक्स टेबल। तो सबसे पहले पर्पस का मतलब आपका उद्देश्य क्या था, आपका ऑब्जेक्टिव क्या था। तो जनरल पर्पस का मतलब सामान्य उद्देश्य था, कोई पर्टिकुलर कोई हटकर उद्देश्य नहीं था। तो general purpose is a table is that which is of general use, it does not serve any specific purpose under the consideration. Such tables are just data bank, ये सिर्फ डाटा बैंक है, अभी मैंने इससे कोई भी चीज़ नहीं निकाली, सिर्फ ये डाटा बैंक है और कहीं ना कहीं इससे मुझे कोई स्पेशल पर्पस सिद्ध नहीं हो रहा। लेकिन स्पेसिफिक पर्पस टेबल क्या होती है? Special purpose table is that table which is prepared with some specific purpose in the mind. और कहीं ना कहीं जो स्पेसिफिक टेबल होती है उसका मेरे माइंड में एक स्पेशल पर्पस है। तो लिखता है generally these are small limited problems और कहीं ना कहीं कंसिडरेशन। मैंने पूछा भाई मेडिकल के अंदर बच्चे नहीं हैं तो क्यों, मुझे इसका reason चाहिए।
क्योंकि स्पेशल पर्पस टेबल में मुझे ये पता करना था कि मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है और कहीं ना कहीं एक किसी स्पेशल प्रॉब्लम को हाईलाइट करने के लिए ही मैंने स्टडी किया। मैंने कहा भाई प्राइस कम करना है, प्राइस कम करने के बाद भी डिमांड नहीं बढ़ी, तो मैं चेक करना चाहता हूँ कि पर्पस क्या है मेरी टेबल का। उसके बाद original table, tables according to originality. Original table का मतलब क्या है, जो आपने बिल्कुल डाटा को इकट्ठा किया और सीधा टेबल में पुट कर दिया, उसके अंदर कोई भी काट छांट नहीं करी, कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करी। Original table is that in which data is presented in the same form in which they are collected. तो जिस फॉर्म में आपने डाटा को कलेक्ट किया है उसी फॉर्म में आपने उसे समझा दिया, that is original table. Drive table क्या होगी? ड्राइव टेबल का मतलब मैंने उस ओरिजिनल टेबल के अंदर काट छाट करके फिल्टर लगाकर कहीं ना कहीं उसके अंदर एडजस्टमेंट करी है ताकि वो मुझे एक अच्छी और बेहतर रिपोर्ट पेश कर सके। ओके मेरी बात, तो कहीं ना कहीं a derived table is that table in which data are not presented in the form in which they are collected. Instead the data are first converted into ratio और परसेंटेज और then show to the investigator और यूजर्स। ओके मेरी बात, इसके बाद आपके पास आ जाता है अकॉर्डिंग टू कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन के अंदर बात करें तो बनाने का तरीका तो सिंपल वे, जब मैं किसी एक करेक्टरिस्टिक्स को लेकर, किसी एक करेक्टरिस्टिक्स को लेकर जब मैं स्टडी कर देता हूं तब वो आपका बन जाता है सिंपल टेबल। तो a simple table is which is shown on the one characteristics of data, जहां पर मैं सिर्फ एक क्वालिटी को शो करने की कोशिश कर रहा हूं। तो जैसे मैंने कहा कि क्लासेस में कितने कितने बच्चे पढ़ते हैं, दैट इज आपका वन या सिंपल वे टेबल। कॉम्प्लेक्स टेबल जब मैं एक से ज़्यादा डाटा को, एक से ज़्यादा करेक्टरिस्टिक्स को शो करने की कोशिश करता हूँ। अब मेरे यहाँ पर देखो, मैंने कहीं ना कहीं class 12th को भी स्टडी किया, कॉमर्स, मेडिकल, नॉन मेडिकल को का तो कम से कम दो करेक्टरिस्टिक्स स्टडी कर रहा हूँ और कहीं ना कहीं ये है आपका कॉम्प्लेक्स टेबल। ओके मेरी बात, तो a two way table is that in which two characteristics of data are shown. तो टू टेबल कौन सी होती है जहाँ पर करेक्टरिस्टिक्स दो दिखाई देती है। तो यहाँ पर देखो class 12th और उसके बाद लड़के कितने हैं और लड़कियाँ कितनी हैं, ये हो गया आपका दो करेक्टरिस्टिक्स। ट्राइबल टेबल नाम से पता लग रहा है तीन होनी चाहिए, तो कहीं ना कहीं जब मैं एक टेबल पर तीन डाटा को शो करने की कोशिश करता हूँ, तो पहली क्लासिफिकेशन हमने करी ये रहा बॉयज़ गर्ल्स के बेसिस पर, दूसरी क्लासिफिकेशन class के बेसिस पर और तीसरी क्लासिफिकेशन rural और अर्बन के बेसिस पर। ओके, इसके बाद मैनीफोल्ड, जब मैं तीन से ज़्यादा करेक्टरिस्टिक्स को शो कर देता हूँ, किस पर, जब मैं तीन से ज़्यादा करेक्टरिस्टिक्स को टेबल पर शो कर देता हूँ तब, तो देखो एक तो ये आपके पास class हो गया, ये बॉयज़ हो गया, ये rural और अर्बन हो गया, तीन तो यहाँ तक हो चुकी थी, ये फोर्थ और इसके अंदर हमने जोड़ दी, ये है आपका मैनिफोल्ड टेबल। इसके बाद आपके पास आ जाता है classification of data and tabular presentation. Clear? तो कहीं ना कहीं tabular presentation is based on four fold classification, quantitative, qualitative, temporal और सेप्टाइल। तो कहीं ना कहीं क्वालिटेटिव का मतलब क्या हुआ, जब आप क्वालिटीज के बेसिस पर टेबल बनाते हो, मेल फीमेल, उसके बाद इलेवेंथ, ओ सॉरी क्या कहते हैं, मेल फीमेल आ गया आपका, उसके बाद एजुकेटेड अनएजुकेटेड आपने पढ़ा, इलिटरेट मिलिट, इलिटरेट आपने पढ़ा, ये सब आपके पास कहाँ से आए, ये सब आपके पास क्वालिटीज़ हैं। देखो क्या लिखता है, जैसे rural और अर्बन हमने पढ़ा, स्किल्ड और अनस्किल्ड हमने पढ़ा, मेल और फीमेल हमने पढ़ा, मैरिड अनमैरिड पढ़ा, तो ये आपकी कहीं ना कहीं क्वालिटीज़ है। जब मैं इसके बेसिस पर टेबल बनाता हूँ तब वो आपकी बन जाती है क्वालिटेटिव टेबल। तो देखो मेल और फीमेल की बातें कर रहा है, तो कहीं ना कहीं हम यहाँ पर unemployment in Punjab on the basis of sex and location, तो लोकेशन के बेसिस पर भी आपका क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स है और मेल फीमेल के बेसिस पर भी कहीं ना कहीं आपका क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स है। क्वांटिटेटिव कहीं ना कहीं फिर से वही नंबर्स में, जब मैं डाटा को नंबर्स में डिफाइन कर देता हूँ, उस पर टेबल पे प्रेजेंट कर देता हूँ, that is a quantitative expression. तो classification of data and tabular basis, quantification occurs when the data are classified on the basis of quantity of characteristics or phenomena. Okay, तो मैंने पूछा class में 20 से 30 मार्क्स कितने बच्चों के आए, 30 से 40 मार्क्स कितने बच्चों के आए, 40 से 50 कितने बच्चों के आए, ये आपका बन जाता है क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन। इसके बाद आपके पास आ जाता है टेम्पोरल, ये हमने पीछे भी पढ़ा था, टेम्पोरल मतलब टाइम, टाइम मतलब क्या, जब मैं अपने टाइम के बेसिस पर डाटा को क्रिएट करता हूँ, 2010 में कितना प्रॉफिट था, 2011 में कितना था, सेल कितनी थी, तो इस तरीके से जब मैं ईयर वाइज क्लासिफिकेशन करने की कोशिश करता हूँ, ईयर वाइज डाटा को प्रेजेंट करने की कोशिश करता हूँ, तब वो आपका बन जाता है टेम्पोरल क्लासिफिकेशन। इसके बाद आपके पास आखिरी आ जाती है सेप्टाइल। सेप्टाइल क्लासिफिकेशन के अंदर क्या होता है कि जब मैं लोकेशन के बेसिस पर, ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पर, प्लेसेस के बेसिस पर जब मैं क्लासिफिकेशन कर देता हूँ, उसके बाद प्रेजेंटेशन कर देता हूँ, तब वो आपका बन जाता है सेप्टाइल क्लासिफिकेशन। तो देखो यहाँ पर कहीं ना कहीं विलेज, टाउन, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और कंट्री के हिसाब से जब मैं चीज़ों को बांट देता हूँ तब वो आपका बन जाता है सेप्टाइल क्लासिफिकेशन। इसके बाद आपके पास आ जाता है merits of a tabular presentation. फायदा क्या है भाई, सिंपल है और ब्रीफ है, छोटा है, संक्षिप्त है, कहीं ना कहीं आपको ज्यादा माथापच्ची करने की जरूरत नहीं पड़ती। फैसिलिटेट कंपैरिजन, भाई एक चीज को दूसरी चीज से आप इजीली कंपेयर कर सकते हो। आपने दोनों चीजों को साइड बाय साइड रख दिया, अब आपको यहां पर कोई कंफ्यूजन नहीं है।
उसके बाद इजी एनालिसिस, अब आप चीज़ों को रिसर्च कर सकते हो, आसानी से समझ सकते हो, आसानी से उसके अंदर चेंजेस कर सकते हो, आसानी से कोरिलेशन, डिप्रेशन, रिग्रेशन, डिस्पर्शन, ये सब चीज़ें आप स्टडी कर सकते हो। Highlight the characteristics of data, कहीं ना कहीं टैबुलर प्रेजेंटेशन जो होती है वो आपके डाटा को हाईलाइट करती है, कौन सी चीज़ आपको फट से दिखाई देनी चाहिए टेबल में, ये डिसाइड करती है। और इकोनॉमिकल है, मैंने कहा सस्ता पड़ता है, टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन महंगा पड़ता है और ये कहीं ना कहीं सस्ता पड़ता है। तो it is very economical, time भी बचाता है, स्पेस भी बचाता है, मेहनत भी बचाता है, ये सारी चीज़ें। क्लियर है बच्चों? यहाँ तक हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करना। Thank you.